तो देखिए जो वीडियो है सिविल इंजीनियरिंग में जो Third Semester में आपका होता है Structural Mechanics, उसका पूरा Model Paper है। इसमें बताएंगे किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बहुत से क्वेश्चन हैं जो आपके जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट होते हैं, यानी जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग और सिविल इंजीनियरिंग, आपको पता ही है मैकेनिकल में मॉस के नाम से इसे जाना जाता है और सिविल में एसएम यानी Structural Mechanics के नाम से यह सब्जेक्ट जो है इसको हम जानते हैं। तो इसमें कुछ जैसे पेपर होते हैं वो कॉमन हो जाते हैं, जो क्वेश्चन होते हैं वो कॉमन रहते हैं। तो आप लोग स्टडी थोड़ा अच्छे से कीजिएगा और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व करते रहिएगा। बहुत से क्वेश्चन होते हैं जो बार-बार आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। बात कर लें अगर स्ट्रेन स्ट्रेस डायग्राम की, तो लगभग हर साल वह क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उसको थोड़ा अच्छे से आप लोग पढ़िएगा। हम क्वेश्चन की सीरीज हम लेकर आएंगे फरवरी मंथ में। आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो टेलीग्राम जो चैनल है वो है AKC TECHNICAL CLASSES। क्या है? AKC TECHNICAL CLASSES। वहाँ पर आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के पीडीएफ मिल जाएंगे। एंड वहाँ पर विद्या क्वेश्चन बैंक और जो बुक्स होती हैं Third Semester के वो सब वहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आप लोग एक बार ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए आपको पता ही है, आपने एग्ज़ाम दिया ही है कि क्या-क्या आपके रूल्स होते हैं। प-, पचास नंबर का पेपर होता है, सत्रह नंबर कम से कम लाना होता है अगर बैक से बचना है तो। और ढाई घंटे का टोटल आपका पेपर होता है। कुछ नोट्स दिए रहते हैं कि क्या-क्या आपको सावधानियां बरतनी हैं, ये सब आपको पता है। चलिए बिना किसी देरी के हम अपने डायरेक्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, यानी जो आपके Model Paper हैं, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उसको देखते हैं। आपको ये भी पता है कि पेपर जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में होता है। और आप लोग इस कन्फ्यूजन में मत रहिएगा कि यहाँ पर आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, डायरेक्ट आपके सीधे से सीधे पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे दिया है ए बी, ए बी, तो देखिए इसमें से आपके दो खंड करने रहते हैं, दो खंड यहाँ से आपके करने हैं, सॉरी दो खंड नहीं, सॉरी, देखिए explain classification of materials, materials का वर्गीकरण को परिभाषित करना है और बी, इन दोनों को पूरा लिखना है। और ये देखिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, ओके। और इस दोनों क्वेश्चन को आपको करना है, ए और बी दोनों क्वेश्चन को करना है। यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन आपको ऑप्शनल नहीं मिलने वाला है, ध्यान रहे यहाँ पर आपको कोई भी क्वेश्चन ऑप्शन के रूप में नहीं मिलेगा, इन सबको करना है। ओके, सात क्वेश्चन टोटल है और यहाँ से आपको पचास नंबर करना है। सात क्वेश्चन टोटल है, पचास नंबर आपको करना है। तो आप लोग कौन कौन सा करेंगे, यानी देखिए पांच क्वेश्चन आपको टोटल करना है, सात क्वेश्चन दिया हुआ है।
ठीक, तो देखिए ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। इंग्लिश का हो गया, हिंदी का भी अभी हम आपको बताएंगे, ये भी बताएंगे कि किस प्रकार से आप लोग अपनी कॉपी को लिखेंगे, अच्छा मार्क्स भी आपको कैसे आएगा। तो एक बार फिर से हमारी बातों को सुनिए। टोटल सात क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसमें से आपको पाँच क्वेश्चन करना है और पाँच क्वेश्चन है तो इसमें एक दो तीन चार पाँच हैं, तो एक में दो है, दो में भी दो है, तीन में भी दो है, यानी इस प्रकार से सब में दो दो क्वेश्चन आपके दिए गए हैं। सेकंड कह रहा है what are different types of beam, beam के विभिन्न प्रकार क्या हैं। फिर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन दिया गया है, यानी पाँच पाँच नंबर का यहाँ पर भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है। थर्ड में भी इसी प्रकार से एक न्यूमेरिकल है। फिर स्ट्रेन स्ट्रेस डायग्राम है, देख लीजिए एम एस प्लेट यानी माइल्ड स्टील के लिए आपको स्ट्रेन स्ट्रेस डायग्राम बनाना है, ब्रिटल मटेरियल के लिए नहीं। ओके, पिछली बार यह क्वेश्चन जो है strain stress diagram civil mechanical दोनों में पूछा गया था। फोर्थ क्वेश्चन भी आपका कुछ इसी प्रकार है, कॉलम वाला है, तो इसको भी पढ़ लीजिएगा ध्यान से और न्यूमेरिकल क्वेश्चन पे भी ध्यान दीजिएगा, क्योंकि थियरी आप लोग कितना भी लिखेंगे आपके मार्क्स जो हैं वो कटेंगे। ओके, लेकिन अगर न्यूमेरिकल क्वेश्चन की बात करें, अगर वह सही हो जाएगा तो आपको पूरा नंबर दे कर जाएगा। तो ध्यान रहे आप लोगों को न्यूमेरिकल क्वेश्चन पर ज़्यादा ध्यान देना है, एग्जाम में पूछा जाता है। पांचवा कह रहा है हालो सिलेंड्रिकल कास्ट आयरन, इसकी मान लीजिए न्यूमेरिकल है, इसको देख लीजिएगा। बेंडिंग मोमेंट का फार्मूला पूरा आपको डिस्क्राइब कर देना है। अगर हिंदी ना सम-, इंग्लिश ना समझ में आता आप लोग हिंदी भी देख सकते हैं। उसी प्रकार सिक्स और सेवन क्वेश्चन को भी आप लोग देख लीजिए क्या क्या इसमें करना है। टाइप्स ऑफ लोड को सॉल्व कर लेना है, एनालिसिस ऑफ ट्रस करना है, सेक्शंस के लिए क्या क्या होते हैं, तो इन सबको आप लोग कर लीजिएगा। यानी सात क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन ही करना रहेगा। ओके, उसी प्रकार आइए बात कर लेते हैं हम हिंदी की। तो देखिए सामग्रियों का वर्गीकरण करें। अब ये सामग्रियों का वर्गीकरण करें तो सामग्रियां क्या होती हैं, तो आप लोग नहीं समझ पाएंगे सामग्रियां क्या हैं, तो आप लोग डायरेक्ट पहुंचिएगा इंग्लिश में, यानी मटेरियल्स। हिंदी रहेगा तो सामग्रियां, सामग्रियां का क्या मतलब, कुछ लोग उल्टा सोचने लगेंगे, लेकिन उसका मतलब यहाँ है मटेरियल्स। तो मटेरियल्स वर्ड ध्यान दीजिएगा, तभी आप लोग सामग्रियों का अर्थ समझ पाएंगे। इसलिए कहते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों पढ़ा करें आप लोग, जहाँ तक पढ़ें आप लोग इंग्लिश ही पढ़ें। वह वाला है तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसको देख लीजिए, सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा आप लोग। अब बता देते हैं कैसे कैसे आप लोग लिखेंगे कॉपियों को अपने। हम बार बार आपसे एक ही बात कहते हैं, जो भी खंड उठाएं उसका जितना क्वेश्चन करना रहे सब एक सीरीज करें। मान लीजिए फर्स्ट उठाए हैं तो फर्स्ट का अ और ब दोनों कर लें, फर्स्ट का अ और ब दोनों कर लें, तभी नेक्स्ट आंसर डालें, तभी आप लोग नेक्स्ट आंसर डालें, यानी सेकंड क्वेश्चन तब आप लोग डालें। ओके, तो सेकंड का ए और ब कर लें। ऐसा ना करें कि फर्स्ट का ए आपको आ गया है, ब कन्फ्यूजन में है, तुरंत आप लोग सेकंड का ए डाल दें, तुरंत सेकंड का ब भी सॉल्व कर लिए, उसके बाद पता चला कि आपको एक का ब भी आ गया तो यहीं पर एक का ब भी डाल के सॉल्व कर दें। तो देखिए सीरीज कहाँ बना, एक के बाद दो किए, दो के बाद फिर एक किए, तो ऐसा नहीं करना है। किसी भी क्वेश्चन में फर्स्ट का ए लिख लिए, ब लिख लिए, दोनों हो गया। मान लीजिए छठवें का ए आ रहा है तो छठवें का ए लिख लिए, तब सही रहेगा, सीरीज में रहेगा। कम से कम जो भी खंड डालें उसका सब खंड करते हुए चलें। मान लीजिए पाँचवें का आ गया तो पाँचवें का ए दोनों खंड डाल दें, इस प्रकार से लिखेंगे तब जाकर आपको नंबर मिलेगा। और आपने एग्जाम दिया ही है तो एक्सपीरियंस आपको उतना होगा ही। और अगर हम बात करें जैसे कि क्या बोलते हैं, पाँच नंबर का अगर क्वेश्चन है तो एक से दो पेज आपको लिखना भी पड़ेगा। आपने एग्जाम दिया है, मार्क्स आप सभी लोगों के आए होंगे, तो किसी का कम होगा किसी का ज़्यादा होगा, लिखा तो सबने था, तो वहीं से कंपेयर करना चाहिए कि आखिर वह ज़्यादा नंबर पाया क्यों। तो उसके लिखने का तरीका, सबसे विशेष बात आप लोग राइटिंग पर ध्यान दीजिएगा, राइटिंग सही रहेगा तभी आपको अच्छा नंबर भी मिलेगा। सबसे ज़रूरी बात है राइटिंग। ओके, तो एक से दो पेज लिखेंगे तब जाकर आपको कहीं तीन या चार नंबर मिलता है। और कुछ लोग होते हैं बीम का विभिन्न प्रकार क्या है, तो बीम के विभिन्न प्रकार जितने प्रकार का होता है उतना ही लिख देते हैं। ऐसे क्या करते हैं, बीच में हेडिंग डाल देते हैं बीम, ऐसे ऐसे दो चार इधर उधर डायग्राम बना के हाँ हो गया, तो क्या आपको पाँच नंबर मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो जितने भी बीम होते हैं सबको क्रम से हेडिंग वाइज लिख के उसके बारे में डिस्क्राइब कर देना है, तब जाकर आपको पाँच नंबर या चार नंबर देगा एग्जामिनर। ओके, तो ये सब हिंदी वाला है, न्यूमेरिकल पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्योंकि जो मॉस होता है, जो आपका मॉस हो गया या एस एम हो गया, यहाँ से आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। कम से कम चार या पाँच क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। ओके, और दो डेरिवेशन भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो डेरिवेशन अधिकतर आपका आपके बेंडिंग इक्वेशन हो गया और टॉर्सनल इक्वेशन हो गया, ये सब ज़्यादा क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। और प्रीवियस तीन चार साल का पेपर आप, अगर आप लोग सॉल्व कर लेते हैं तब भी आप आसानी से क्लियर कर लेंगे। और यहाँ फोर्थ में देखिए तो कुछ इसमें लैंग्वेज जो है आपके मॉस और एस एम में जो लैंग्वेज हैं, थोड़े जो हिंदी लैंग्वेज हैं थोड़े डिफरेंट रहते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं जो आप लोग समझ नहीं पाते हैं। तो आप लोग इंग्लिश वर्डों पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। जो भी वर्ड ना समझ में आए तुरंत आप लोग पीछे मुड़कर जो हिंदी दिया गया था वहाँ पर जाएं, सब वहाँ से देख लेंगे। अब यहाँ पाँचवें का ब, ये क्या है, बलीप धूड़। बलीप धूड़ के लिए फार्मूला से देखिए। अब बलीप धूड़ क्या होता है, तो देखिए पाँचवें का ब, इंग्लिश में पहुँच जाइए तुरंत। पाँचवें का ब यानी बेंडिंग मोमेंट का जो इक्वेशन है उसको डिराइव करना है। तो इसलिए कह रहे हैं आप लोग हिंदी वर्ड कम यूज करें। तो बलीप धूड़ आपको वहाँ से पता चल गया कि बेंडिंग मोमेंट का इक्वेशन आपको डिराइव करना है।
इसी प्रकार छठवें में है मोड़ का कोण क्या है, तो तुरंत इंग्लिश वाला जाकर देख लें, इंग्लिश वाला आपको ज़्यादा समझ में आता है। तो ये सब जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, अधिकतर क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, तो इन सबको आप लोग हल्के में मत लीजिएगा, थोड़ा ध्यान से इन सब क्वेश्चन को भी पढ़कर जरूर जाइएगा। इसी प्रकार सातवां क्वेश्चन है भार के प्रकार लिखना है, तो पूरा डिस्क्राइब करना है कि एक्शन के आधार पर कैसे होते हैं, इंटेंसिटी के आधार पर कैसे होते हैं, और एक्सियल लोड है, सब किस मतलब एक्सिस के आधार पर कितने प्रकार के लोड होते हैं, तो सबके बारे में थोड़ा थोड़ा अगर डिराइव कर देते हैं तो चार या पाँच नंबर आपको मिल जाएगा। तो गाइस यही था आपका Model Paper Structural Mechanics का, तो थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा और एग्जाम में जाने से पहले सभी क्वेश्चन एक बार रिपीट करके जरूर जाइएगा। तो स्टडी करते रहिए। Okay bye, take care.